कौन है भगवान कल्कि अवतार को लेकर की गई है ये भविष्यवाणी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा उत्तर प्रदेश के संभल जिले में श्री कल्कि धाम मंदिर का शिलान्यास किया। चलिए जानते हैं कि आखिर कौन है भगवान कल्कि, जिनके मंदिर का PM Modi ने आज शिलान्यास किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा उत्तर प्रदेश के संभल जिले में श्री कल्कि धाम मंदिर का शिलान्यास किया। इस मंदिर का निर्माण श्री कल्कि धाम निर्माण ट्रस्ट द्वारा किया जा रहा है, जिसके अध्यक्ष आचार्य प्रमोद कृष्णम हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंत्रोच्चारण के बाद कल्कि धाम मंदिर का भूमि पूजन किया। संभल में बनने जा रहा ये मंदिर बहुत ही अनोखा और खास माना जा रहा है। श्री कल्कि धाम मंदिर परिसर पांच एकड़ में बनकर तैयार होगा, जिसमें पांच वर्ष का समय लगेगा। ऐसा बताया जा रहा है कि इस मंदिर में भगवान विष्णु के दस अवतारों के लिए अलग अलग गर्भगृह होंगे। चलिए जानते हैं कि आखिर कौन है भगवान कल्कि, जिनके मंदिर का PM Modi के द्वारा शिलान्यास किया। कौन है भगवान कल्कि? भगवान कल्कि को भगवान विष्णु का दसवां अवतार माना जाता है। दरअसल कल्कि भगवान विष्णु के आखिरी अवतार माने जाते हैं। कल्कि पुराण और अग्नि पुराण के अनुसार श्री हरि का कल्कि अवतार कलयुग के अंत में अवतरित होगा। उसके बाद धरती से सभी पापों और बुरे कर्मों का विनाश होगा। अग्निपुराण के सोलहवें अध्याय में कल्कि अवतार का चित्रण तीर कमान धारण किए हुए एक घुड़सवार के रूप में किया गया है। इसमें भगवान कल्कि के घोड़े का नाम देवदत्त बताया गया है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार कलयुग चार लाख बत्तीस हजार वर्ष का है, जिसका अभी प्रथम चरण चल रहा है। जब कलयुग का अंतिम चरण शुरू होगा तब कल्कि अवतार लेंगे। वहीं कल्कि पुराण के मुताबिक भगवान कल्कि का जन्म भी उत्तर प्रदेश के संभल जिले में ही होगा। कल्कि का जन्म एक ब्राह्मण परिवार में ही होगा। भगवान कल्कि एक महान योद्धा होंगे, जिनका जन्म कलयुग के अंत में सभी बुराइयों को दूर करने के लिए होगा। आइए जानते हैं भगवान विष्णु के बाकी अवतार कौन हैं। भगवान विष्णु के दस अवतार वामन, मत्स्य। मत्स्य अवतार भगवान विष्णु का पहला अवतार है। इस अवतार में विष्णु जी मछली बनकर प्रकट हुए। मान्यतानुसार एक राक्षस ने वेदों को चुराकर समुद्र की गहराई में छुपा दिया था। तब भगवान विष्णु ने मत्स्य अवतार लेकर वेदों को पाया और उन्हें फिर स्थापित किया। टू कूर्म। कूर्म अवतार को कच्छप अवतार भी कहते हैं। इसमें भगवान विष्णु कछुआ बनकर प्रकट हुए थे। कच्छप अवतार में श्री हरि ने क्षीर सागर के समुद्र मंथन में मंदिर पर्वत को अपने कवच पर रखकर संभाला था। थ्री वराह अवतार हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार भगवान विष्णु के दस अवतारों में से तीसरा अवतार है। इस अवतार में भगवान ने सुअर का रूप धारण करके हिरण्याक्ष राक्षस का वध किया था। फोर नरसिंह। ग्रंथों के अनुसार नरसिंह भगवान विष्णु के चौथा अवतार हैं। इसमें भगवान का चेहरा शेर का था और शरीर इंसान का था। नृसिंह अवतार में उन्होंने अपने भक्त प्रहलाद की रक्षा के लिए उसके पिता राक्षस हिरण्यकश्यप को मारा था। फाइव वामन। भगवान विष्णु पांचवां अवतार हैं वामन। इसमें भगवान ब्राह्मण बालक के रूप में धरती पर आए थे और प्रहलाद के पौत्र राजा बलि से दान में तीन पद धरती मांगी थी। सिक्स परशुराम। दशावतारों में से वह छठवां अवतार थे। वह शिव के परम भक्त थे। भगवान शंकर ने इनकी भक्ति से प्रसन्न होकर परशु शस्त्र दिया था। सेवन श्री राम। भगवान विष्णु के दस अवतारों में से एक मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम हैं। रामचरितमानस और रामायण दोनों में ही श्री राम का जिक्र मिलता है। एट श्री कृष्ण। श्री कृष्ण भी विष्णु के अवतार थे। भागवत ग्रंथ में भगवान कृष्ण की लीलाओं की कहानियां हैं। इनके गोपाल, गोविंद, देवकीनंदन, वासुदेव, मोहन, माखनचोर, मुरारी जैसे अनेकों नाम हैं। साथ ही इन्होंने युद्ध से पहले अर्जुन को गीता उपदेश दिया था। नाइन भगवान बुद्ध। भगवान विष्णु के दशावतारों में से एक बुद्ध भी हैं। इनको गौतम बुद्ध, महात्मा बुद्ध भी कहा जाता है। वह बौद्ध धर्म के संस्थापक माने जाते हैं। दोस्तों, कैसी लगी हमारे द्वारा दी गई जानकारी? अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज हमारे इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमें मोटिवेट मिलता रहे। धन्यवाद।